नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं हेमंत बघेल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस YouTube channel में। आज से शुरू होने वाला है छत्तीसगढ़ का भूगोल, जिसको हम लोग डिटेल से देखेंगे। जैसे हम लोगों ने छत्तीसगढ़ के सामान्य जानकारी, जिला गठन, इसको डिटेल से देखा, वैसे ही छत्तीसगढ़ के भूगोल को भी हम लोग जो है डिटेल में देखने वाले हैं। आज का जो पहला लेक्चर होगा छत्तीसगढ़ का सामान्य भौगोलिक परिचय, ठीक। तो भौगोलिक परिचय हम लोग देखेंगे आज इस वीडियो में, और क्या कुछ पढ़ना है वो भी मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। तो शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक को, छत्तीसगढ़ का भूगोल। और हमारा जो पहला टॉपिक है क्या है, छत्तीसगढ़ का सामान्य भौगोलिक परिचय। तो भौगोलिक परिचय के अंतर्गत जो सबसे पहला चीज, थोड़ा आप लोगों का रिवीजन भी हो जाएगा, छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना होती है एक नवंबर सन दो हज़ार को, ठीक। इसका क्षेत्रफल, भूगोल पढ़ रहे हैं तो क्षेत्रफल इंपॉर्टेंट है ना, एक लाख पैंतीस हजार एक सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल। ध्यान रखना है, काफी बार पूछा गया है, कई किताबों में आपको एक लाख पैंतीस हजार एक सौ बयानबे देखने को मिलेगा, कुछ में मैंने तिरानवे भी देखा है, एक में मैंने छियानबे भी देखा है, ठीक। लेकिन एक ये जो एक इक्यानवे वाला है इसको ही जो है माना गया है, ठीक। तो ये हो गया, कई बार पूछा गया है छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल कितना है, तो एक पैंतीस एक इक्यानवे ऐसे याद रख सकते हो। क्षेत्रफल के आधार पर भारत के कौन से क्रम का ये राज्य है, तो ये भी काफी बार पूछा गया है, मैंने बताया भी है पिछले वीडियोस में। तो ये नौवां सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल के आधार पर। क्षेत्रफल के आधार पर नौवां सबसे बड़ा राज्य है। सबसे बड़ा राजस्थान है, दूसरे नंबर में मध्य प्रदेश है, तीसरे नंबर में महाराष्ट्र है, चौथे नंबर में उत्तर प्रदेश, पांचवें नंबर में गुजरात, छठवें नंबर में कर्नाटक, उसके बाद <clears throat> सातवें नंबर में आंध्र प्रदेश, आठवें नंबर में ओडिशा और नौवें नंबर में हमारा छत्तीसगढ़, दसवें नंबर में तमिलनाडु, ग्यारहवें नंबर में तेलंगाना। तो ऐसे ध्यान में रखना कि ये नौवां सबसे बड़ा राज्य है। अब यहां पर एक और बात ध्यान रखोगे कि छत्तीसगढ़ दो हज़ार उन्नीस के पहले देश का दसवां सबसे बड़ा राज्य हुआ करता था। देश का दसवां सबसे बड़ा राज्य हुआ करता था दो हज़ार उन्नीस के पहले। क्या हुआ था भाई दो हज़ार उन्नीस में ऐसा? तो देखो दो हज़ार उन्नीस में जम्मू कश्मीर राज्य को राज्य का दर्जा को समाप्त कर दिया गया। पहले नहीं तो वो भी जो है पूर्ण राज्य हुआ करता था, तो वो छत्तीसगढ़ के दस बड़े राज्यों में एक वो भी आता था, ठीक। तो छत्तीसगढ़ की स्थिति जो है दसवें नंबर में हो जाती थी, लेकिन अब वो हट गया तो छत्तीसगढ़ नौवें नंबर में आ गया। तो इस चीज को ध्यान में रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा गया है। इसके बाद अगला चीज पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो तीस दशमलव, सॉरी, चार दशमलव ग्यारह प्रतिशत। भारत के कुल क्षेत्रफल का छत्तीसगढ़ कितना हिस्सा शेयर करता है? तो चार दशमलव ग्यारह प्रतिशत है। ये जो एक लाख पैंतीस हजार एक सौ इक्यानवे स्क्वायर किलोमीटर है, ये भारत के कुल क्षेत्रफल का चार दशमलव ग्यारह प्रतिशत है। उसके बाद मध्य प्रदेश का कितने प्रतिशत भाग को अलग करके छत्तीसगढ़ बनाया गया, या छत्तीसगढ़ का कुल क्षेत्रफल मध्य प्रदेश के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत होता है? तो तीस दशमलव छियालीस प्रतिशत। ठीक, मध्य प्रदेश के तीस दशमलव छियालीस प्रतिशत भाग को अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बनाया गया, या इसको हम लोग एक तिहाई भी बोल सकते हैं, ये बात मैंने नहीं बताया था, ध्यान रखेंगे एक बटा तीन या फिर एक तिहाई। हालांकि एक तिहाई में लगभग तैंतीस प्रतिशत होना चाहिए, लेकिन मोटा माटी हम पकड़ के चल सकते हैं कि मध्य प्रदेश के एक तिहाई भाग को अलग करके नवीन राज्य छत्तीसगढ़ बनाया गया। तो ऐसा ध्यान में रखना, ठीक। ये वाली बात मैंने नहीं बताई थी, ऐसे काफी सारी चीजें छूट जाती है तो उसको मैं जो है धीरे धीरे आगे आगे बताता जाता हूं, ठीक। तो एक तिहाई भाग से क्या बना? छत्तीसगढ़ बना। मध्य प्रदेश के एक तिहाई भाग से छत्तीसगढ़ बना, जो प्रतिशत में तीस दशमलव छियालीस प्रतिशत होता है। और ऐसे ध्यान रखना है तो एक तिहाई या फिर तीसरे हिस्से, तीन हिस्सा कर दिया गया एक तरह से, ऐसे पकड़ के चल सकते हो, ठीक। तो ऐसे ध्यान में रखना। छत्तीसगढ़ की आकृति समुद्री घोड़े के समान है, मैंने बताई थी, ठीक। उसके बाद छत्तीसगढ़ का जो क्षेत्रफल है वो विश्व का एक देश है यूनान, उसके बराबर है। यूनान का क्षेत्रफल भी कुछ कुछ ऐसा ही है और छत्तीसगढ़ की जो आकृति है थोड़ा बहुत स्वीडन से मिलता है, ये भी ध्यान में रखोगे। ये कुछ बेसिक जानकारी छत्तीसगढ़ के भौगोलिक परिचय के अंतर्गत, जो कि हम लोगों ने सामान्य परिचय में भी देखा हुआ था, ठीक। तो भूगोल पढ़ रहे हैं तो प्रॉपर पढ़ना होगा ना भाई सारा चीजों को, ठीक। तो आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग थोड़ा सा छत्तीसगढ़ के मानचित्र पर आते हैं। भूगोल पढ़ रहे हैं और मानचित्र ही न हो तो ऐसा संभव थोड़ी ना है, ठीक। तो हम लोग नक्शा बना लेते हैं। नक्शा बनाना बहुत जरूरी है। कैसे बनाना है मैंने बताया है आप लोगों को, मेरे साथ साथ आप लोग भी बनाया करिए, मैं अक्सर कहता हूं आप लोगों को, ठीक।
ठीक, तो ये हो गया हमारा छत्तीसगढ़। ठीक, तो छत्तीसगढ़ का मानचित्र बनाना आना बहुत जरूरी है, क्योंकि सारा कुछ जो है छत्तीसगढ़ के मानचित्र में ही छिपा हुआ है। अगर आपको पूरा का पूरा छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन, उसमें चाहे सामान्य परिचय हो, भूगोल हो, आगे चल के जनजातीय पढ़ोगे आप लोग, इतिहास पढ़ोगे, सब में ये जो नक्शा है, मानचित्र है, ये काम आएगा। मैंने सभी तैंतीस जिलों को इसमें ड्रॉ करके भी आप लोगों को बताया था, तो ये बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है छत्तीसगढ़ का मानचित्र। और अब तो हम लोग भूगोल पढ़ रहे हैं, तो भूगोल पढ़ रहे हैं तो भाई इसके बिना तो संभव ही नहीं है ना, भूगोल में मानचित्र होता ही होता है। ठीक, तो ये जो एरिया है इसका टोटल एरिया कितना है, एक लाख पैंतीस हजार एक सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर। मैं बार बार दोहराऊंगा ताकि आप लोगों को याद हो जाए। ये टोटल एरिया जो है ये भारत के कुल क्षेत्रफल का चार दशमलव ग्यारह प्रतिशत है और मध्य प्रदेश के कुल क्षेत्रफल का, अभी वाला मध्य प्रदेश नहीं, ध्यान रखना, पहले वाला मध्य प्रदेश की बात कर रहा हूं, ठीक, पहले वाले मध्य प्रदेश के कुल क्षेत्रफल का ये तीस दशमलव छियालीस प्रतिशत भाग होता है। मध्य प्रदेश बहुत बड़ा है, अभी भी दूसरा सबसे बड़ा स्टेट है ना, सब पहले नहीं तो मध्य प्रदेश ही देश का सबसे बड़ा राज्य हुआ करता था। ठीक, तो अब आते हैं हम लोग मानचित्र में। तो इस छत्तीसगढ़ में टोटल कितने जिले हैं, तैंतीस जिले हैं। मैंने जिलों को विस्तार से बताया हुआ है। तो टोटल कितने, तैंतीस जिले हैं, पांच संभाग हैं। ठीक, तैंतीस जिले पांच संभाग, तो पांच संभाग ऐसे हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। ये हो गया हमारा कोरिया जिला, ये हो गया सॉरी ये एमसीबी जिला, मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर जिला, ये कोरिया जिला, ये सूरजपुर जिला, ये ऊपर में बलरामपुर जिला, ये हो गया सरगुजा जिला, ये जसपुर जिला। ठीक, उसके बाद हम लोग देखते हैं ऐसे बिलासपुर जिला, तो यहां से हम लोग बना लेंगे ऐसे ये कोरबा जिला। ठीक, कोरबा इधर से आ जाएगा ऐसे, रायगढ़ जिला आ जाएगा, यहां पर हमारा सारंगढ़ जिला आ जाएगा ऐसे, ये सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिला, सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिला। ठीक, यहां से हम लोग बना लेंगे ये सक्ती जिला, ये जांजगीर चांपा जिला, इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं हम लोग। ठीक, ये सक्ती, ये जांजगीर चांपा। उसके बाद यहां से ये आ जाएगा मुंगेली, ये हो गया गौरेला पेंड्रा मरवाही, ये हो गया बिलासपुर जिला। ठीक, उसके बाद हम लोग देखते हैं अपना रायपुर संभाग, तो बीच से डिवाइड करना है, ठीक है ना। यहां से आ जाएगा हमारा बलौदा बाजार जिला, ये हो जाएगा महासमुंद जिला, ये हो जाएगा ऐसे गरियाबंद जिला, ये हो जाएगा रायपुर, ये हो जाएगा धमतरी। ठीक, फिर इसको बीच से डिवाइड करना है, ये हो जाएगा हमारा बेमेतरा जिला, ये हो जाएगा दुर्ग जिला, नीचे बालोद जिला, ये कवर्धा जिला, ये खैरागढ़ छुई खदान जिला, ये राजनांदगांव जिला, ठीक, और नीचे मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। उसके बाद ये हो जाएगा कांकेर जिला, ये हो जाएगा कोंडागांव जिला, ये हो जाएगा नारायणपुर जिला, ये हो जाएगा बीजापुर जिला, ठीक है ना। उसके बाद ये हो जाएगा हमारा दंतेवाड़ा जिला, ये सुकमा और ये बस्तर जिला, ठीक। तो ये 33 जिले हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के, ये बनाना आप लोगों को आना चाहिए। भूगोल पढ़ रहे हैं तो अब तो जिला मैं रोज बनवाऊंगा तो आप लोगों को एकदम कंठस्थ हो जाएगा कौन सा जिला कहां पर है, कौन सा जिला किस जिले को स्पर्श करता है, ठीक। तो ये हो गया। उस पर पांच संभाग कौन कौन से हैं भाई? तो सरगुजा संभाग, बिलासपुर संभाग, रायपुर संभाग, इधर दुर्ग संभाग, ये बस्तर संभाग, ठीक। तो ये सारा चीज हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा हुआ है जिला गठन में, तो अभी उसमें हम लोग नहीं आएंगे, बाकी बेसिक चीजें हम लोग देखेंगे। अब हम लोग पड़ोसी राज्य देख लेते हैं। पड़ोसी राज्य भी मैंने बताया हुआ था, यहां पर उत्तर प्रदेश आ जाएगा, ठीक, यहां पर आ जाएगा झारखंड, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया आ जाएगा हमारा उड़ीसा, यहां से लेके यहां तक पूरा। इधर नीचे ये वाला हो जाएगा आंध्र प्रदेश, इधर हो जाएगा अपना तेलंगाना, इधर हो जाएगा अपना महाराष्ट्र, ये हो जाएगा मध्य प्रदेश, ठीक। तो ऐसे हमारा छत्तीसगढ़ जो है सात राज्यों से घिरा हुआ है। अब यहां पर एक चीज आता है भू आवेष्टित जिले। तो भू आवेष्टित जिलों की संख्या है टोटल ग्यारह। भू आवेष्टित जिले मतलब क्या होता है? ऐसे जिले जो कि किसी भी अंतरराज्यीय सीमा को स्पर्श नहीं करते हों, किसी भी अन्य राज्यों की सीमा को स्पर्श न करते हों, या फिर अपने ही राज्य के जिलों से घिरे हुए हों, वैसे जिलों को भू आवेष्टित जिला कहा जाता है, ठीक। भू आवेष्टित जिला जैसे कि कोरिया को, कोरबा को देख लो, सरगुजा को देख लो, चारों तरफ अपने ही जिलों से घिरे हुए है ना, ठीक, चारों तरफ अपने ही जिलों से घिरे हुए हैं, तो ये क्या होंगे? भू आवेष्टित जिले होंगे जो कि किसी भी दूसरे राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं, ठीक। उस पर सीमावर्ती जिले, सीमावर्ती जिलों की संख्या है बाईस। सीमावर्ती जिले मतलब ऐसे जिले जो कि छत्तीसगढ़ की सीमा पर बने, बसे हुए हैं और जो अन्य राज्यों की सीमा को स्पर्श करते हों, ठीक। मैं थोड़ा फास्ट बोल रहा हूं लगता है, थोड़ा स्लो बोलने की कोशिश करूंगा। तो बाईस जिले सीमावर्ती जिले हैं, जैसे कि बलरामपुर, जशपुर, रायगढ़, सारंगढ़, बिलाईगढ़, महासमुंद, गरियाबंद, धमतरी, ठीक। तो बाईस जिले सीमावर्ती जिले हैं और ग्यारह जिले जो है भू आवेष्टित जिले हैं। टोटल कितने हो गए? तैंतीस हो गए। एक चीज मैंने क्वेश्चन भी पूछा था, उसको एक्सप्लेन मैं करूंगा बोलकर सोचता हूं लेकिन भूल ही जाता हूं, अभी मौका आया है। मैंने क्वेश्चन पूछा था कि छत्तीसगढ़ के वे जिले कौन से हैं जो अपने ही संभाग के जिलों से घिरे हुए हैं, ठीक। तो यहां पर दो जिले हैं, एक तो सक्ती जिला और दूसरा दंतेवाड़ा जिला, जो कि अपने ही संभाग के जिलों से घिरे हुए हैं, ठीक। जैसे कि अगर हम देखें सक्ती जो है इधर कोरबा, इधर रायगढ़, इधर सारंगढ़ बिलाईगढ़ और इस तरफ जांजगीर चांपा, ठीक। दंतेवाड़ा को अगर हम लोग देखें तो इधर बस्तर, इधर से ऐसे बीजापुर, इधर से सुकमा, चारों तरफ अपने ही संभाग के जिलों से घिरा हुआ है, ठीक। उसके बाद अगर कोई और ऐसा जिला है क्या, जांजगीर चांपा को देखें तो भाई इधर से रायपुर संभाग लग जाता है ना, दुर्ग वगैरह भी उसमें नहीं आ सकते, रायपुर भी नहीं आ सकते। तो दो जिलों को ध्यान रखना जो अपने ही संभाग के जिलों से घिरे हुए हैं, ठीक। तो ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है। तो ये हो गया संभाग हो गया, जिला हो गया। विकासखंड कितने हैं मैंने बताया था एक सौ छियालीस विकासखंड हैं, जिनमें से पचासी को आदिवासी विकासखंड बनाया गया है, ठीक। थोड़ा सा हम लोग अक्षांश देशांतर देख लेते हैं। तो भाई अक्षांश देशांतर मैंने बताया हुआ था कि हमारा जो छत्तीसगढ़ है, हमारा जो छत्तीसगढ़ है उसका जो अक्षांशीय विस्तार है कितना है? अक्षांशीय विस्तार सत्रह दशमलव छियालीस से चौबीस दशमलव पांच उत्तरी अक्षांश, ठीक। सत्रह दशमलव छियालीस से चौबीस दशमलव पांच उत्तरी अक्षांश हमारे छत्तीसगढ़ का अक्षांशीय विस्तार। अक्षांश जो है पृथ्वी पर, ये मान लो हमारा पृथ्वी है, इस तरह के जो लाइंस होते हैं ना, आड़ी रेखाएं, इनको अक्षांश बोला जाता है, ठीक। अक्षांश रेखाओं से दूरी का मापन किया जाता है, ठीक। तो ये वाला जो पॉइंट है, लास्ट सुकमा वाला जो पॉइंट है, ये क्या होगा? सत्रह दशमलव छियालीस। ये कितना होगा? सत्रह दशमलव छियालीस उत्तरी अक्षांश। और ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो पॉइंट है, ये होगा चौबीस दशमलव पांच उत्तरी अक्षांश, ठीक। तो यहां तक क्लियर है। अब बात करें हम लोग देशांतर की, तो देशांतर रेखाएं किस प्रकार की रेखाएं होती है इसको मैं बताता हूं, बताया हुआ है हालांकि। ऐसी जो खड़ी रेखाएं होती है ये देशांतर रेखाएं होती है, ठीक। खड़ी रेखाएं क्या होती है? देशांतर रेखाएं होती है। तो इसका भी देख लेते हैं क्या इसका डाटा निकल करके सामने आता है। तो अस्सी पंद्रह, अस्सी दशमलव पंद्रह से चौरासी पच्चीस, ठीक, अस्सी दशमलव पंद्रह, अस्सी दशमलव पंद्रह से चौरासी दशमलव पच्चीस डिग्री पूर्वी देशांतर। तो ये वाला जो पार्ट है ये अस्सी हो जाएगा, अस्सी दशमलव पंद्रह, ठीक। और ये वाला जो पार्ट हो जाएगा ये चौरासी दशमलव पच्चीस, ठीक। अब यहां पर एक चीज ध्यान रखना कि जो अक्षांश की बात आएगी तो अक्षांश उत्तरी अक्षांश, क्योंकि जो अक्षांश रेखाएं हैं ये दो भागों में बटा हुआ है, उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी अक्षांश। मतलब हमारे पृथ्वी के उत्तरी भाग में जो अक्षांश रेखाएं खींची गई है उनको उत्तरी अक्षांश कहा जाता है। तो हमारा जो छत्तीसगढ़ है ये उत्तरी अक्षांश के अंतर्गत आएगा, ठीक, उत्तरी अक्षांश। और ये क्या होगा? पूर्वी देशांतर। मैं सामने लिख देता हूं पूर्वी देशांतर। तो इसको पढ़ने का तरीका क्या होता है, अस्सी दशमलव पंद्रह डिग्री पूर्वी देशांतर से चौरासी दशमलव पच्चीस पूर्वी देशांतर तक छत्तीसगढ़ स्थित है। ठीक, उसके बाद अक्षांश की बात करें तो सत्रह दशमलव छियालीस उत्तरी अक्षांश से चौबीस दशमलव पांच उत्तरी अक्षांश तक छत्तीसगढ़ विस्तृत है। ठीक, तो ये ध्यान रखना है आप लोगों को, अक्षांश और देशांतरीय रेखाएं। अक्षांश रेखाएं जो है दूरी के मापन के लिए होती है और देशांतरीय रेखाएं समय के मापन के लिए होती है, तो ये चीज ध्यान में रखोगे। ठीक, अब यहां पर एक और चीज हम लोग देखेंगे, कर्क रेखा। कर्क रेखा इसको भी मैंने डिटेल में बताया हुआ है, तो अभी मैं ज्यादा डिटेल नहीं बताऊंगा, भूगोल का पार्ट है तो इसको भी थोड़ा सा हम लोग देखेंगे। ठीक, तो कर्क रेखा की अगर मैं बात करूं तो कर्क रेखा जो कि तेईस दशमलव पांच उत्तरी अक्षांश में खींची गई एक काल्पनिक रेखा है। ठीक, तेईस दशमलव पांच उत्तरी अक्षांश। अब यहां कहीं होगा, ये चौबीस दशमलव पांच है तो इसी के नीचे होगा ना तेईस। देखो सत्रह छियालीस इधर, फिर अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस ऐसा गया है ना, तो तेईस दशमलव पांच या साढ़े तेईस डिग्री ये जो है यहां कहीं होगा। तो जो सूर्य है ना, उसका सूर्य जो है वो अपना स्थिति बदलता है, तो उसी के आधार, हालांकि सूर्य अपनी स्थिति नहीं बदलता है, पृथ्वी अपनी स्थिति को बदलती है, क्योंकि पृथ्वी साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, तो उसी कारण से ऐसा लगता है कि सूरज जो है अपनी स्थिति को बदल रहा है। वास्तव में पृथ्वी झुकी हुई है उस कारण, लेकिन लगता क्या है कि सूर्य जो है अपनी स्थिति को बदल रहा है। तो सूर्य जो है साढ़े तेईस डिग्री तक आता है और नीचे दक्षिण में साढ़े तेईस डिग्री तक जाता है, मकर रेखा तक। तो कर्क रेखा से मकर रेखा तक वो जो है इधर उधर होता रहता है। आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि सूर्य जो है कभी इस तरफ से निकल रहा है, कभी उस तरफ से निकल रहा है, मतलब निकलता पूर्व दिशा से ही है, लेकिन थोड़ा सा आप लोग देखना कि कभी थोड़ा सा जो है इस तरफ हो जाएगा, थोड़ा सा इस तरफ हो जाएगा, इस चीज को आप लोग नोटिस करना। ठीक, तो साढ़े तेईस डिग्री रेखा जिसको कर्क रेखा के नाम से जाना जाता है, कई बार पूछा गया है कि छत्तीसगढ़ से कौन सी रेखा गुजरती है, तो कर्क रेखा। ठीक, कर्क रेखा किन जिलों से गुजरती है ये पूछा जाता है, तो छत्तीसगढ़ के चार जिलों से होकर के कर्क रेखा गुजरती है। कैसे गुजरेगी? ऐसे, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, कोरिया, सूरजपुर, फिर बलरामपुर होते हुए ये ऊपर चली जाएगी। जसपुर में नहीं घुसती है, ध्यान रखना, मैं पाड़ा टेढ़ा बना है तो जसपुर में नहीं घुसती है। चार जिले मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, उसके बाद कोरिया, उसके बाद सूरजपुर, उसके बाद बलरामपुर, इन चार जिलों से जो कर्क रेखा है वो गुजरती है। अब दूसरी एक रेखा होती है आईएसटी लाइन, आईएसटी जिसको बोला जाता है भारतीय मानक समय रेखा, भारतीय मानक समय रेखा। अब ये जो भारतीय मानक समय रेखा है ये भारत में समय के निर्धारण के लिए निर्धारित की गई रेखा है, जो कि बयासी दशमलव पांच या फिर साढ़े बयासी देश पूर्वी देशांतर में खींची गई है। ठीक, ये देशांतरीय रेखा है और ये जो है अक्षांशीय रेखा, ये भी ध्यान रखेंगे। जो कर्क रेखा है ये अक्षांश रेखा है, जो कि तेईस दशमलव पांच उत्तरी अक्षांश पर खींची गई है और जो आईएसटी लाइन है ये बयासी दशमलव पांच पूर्वी देशांतर में खींची गई है। ये जो है समय के निर्धारण के लिए हम लोग, हमारे देश में जो भी समय होता है ना, इसको टाइम जोन भी बोला जाता है, इंडियन टाइम जोन, ठीक, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, भारतीय मानक समय। तो यहीं से जो है हमारे समय का निर्धारण होता है, देशांतर रेखाओं से समय का निर्धारण किया जाता है, ध्यान रखेंगे इस चीज को। तो आईएसटी लाइन जो है साढ़े बयासी डिग्री से गुजरती है, जो कि हमारे छत्तीसगढ़ से होकर के गुजरती है। अब किन किन जिलों से गुजरती है ये पूछा जाता है, तो ये जो है सूरज, सूरजपुर से गुजरेगी, कोरिया से गुजरेगी, फिर कोरबा से, उसके बाद जांजगीर चांपा से, फिर बलौदा बाजार से, फिर महासमुंद से, फिर गरियाबंद से, और इधर निकल जाएगी, सात जिले। अब यहाँ पर मैप जो है आड़ा टेढ़ा बना हुआ है, थोड़ा सा ये टेढ़ा होता है ना छत्तीसगढ़, तो अगर वैसा हम लोग देखेंगे तो सीधा ये जो है ना ऐसे आ जाएगा। ये जो रेखा है ना, ये मैं यहाँ आड़ा टेढ़ा बन रहा है, लेकिन ये जो है सीधा आ जाएगा, ठीक। मैप जो है थोड़ा सा आड़ा टेढ़ा बन गया है इस कारण से। तो जिले आप लोगों को ध्यान रखना है, कोरिया, सूरजपुर, कोरबा, बलौदा बाजार, कोरिया, सूरजपुर, उसके बाद कोरबा, फिर जांजगीर चांपा, फिर बलौदा बाजार, फिर महासमुंद, फिर गरियाबंद। सक्ती जिले में नहीं जाएगी, सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिले में भी नहीं जाएगी, इस बात को ध्यान में रखना। तो ये सात जिले जिनसे होकर के भारतीय मानक समय रेखा गुजरती है। भारतीय मानक समय रेखा भारत के पांच राज्यों से होकर के गुजरती है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, ठीक, ध्यान रखना इस चीज को। उसके बाद कर्क रेखा की बात करें तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। कौन कौन सी हैं ये राज्य? तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उसके बाद त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक, इन आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। अब एक प्रश्न पूछा जाता है कि भारतीय मानक समय रेखा और कर्क रेखा एक दूसरे को किस स्थान पर काटते हैं? तो यहां पर देखो ये लोग काट रहे हैं ना, तो इनका जो कटाव बिंदु है, ये जो पीएससी ने आंसर लिया है कोरिया को, ठीक, CGPSC ने आंसर लिया है कोरिया को। जो चिप्स है ना, छत्तीसगढ़ इंफोटेक, आ, कुछ इसका फुल फॉर्म ऐसे ही है, छत्तीसगढ़ इंफोटेक, ये है ना चिप्स, ठीक, C H I P S chips, तो उसमें भी जो है कोरिया में ही कटाव बिंदु बताया गया है, ठीक। और CGPSC ने एक बार आंसर भी लिया है, 2018 में कोई एग्जाम हुआ था, उसमें जो है इसने आंसर लिया था कोरिया को कि कर्क रेखा और मानक समय रेखा का कटाव बिंदु कहां पर है, तो उसने कोरिया को आंसर लिया है। एक बार क्वेश्चन विलोपित भी हो गया था, ऑप्शन में जो है सूरजपुर दिया हुआ था लेकिन कोरिया नहीं दिया हुआ था, तो क्वेश्चन जो है विलोपित हो गया था। लेकिन वर्तमान समय में सूरजपुर का एक जगह है, सूरजपुर में एक स्थान है भैंसा मुंडा करके, वहां पर एस्ट्रो पार्क बनाया जा रहा है। क्या बनाया जा रहा है? एस्ट्रो पार्क, भारत सरकार के द्वारा सूरजपुर जिले में। सूरजपुर जिले में भैंसा मुंडा नामक कोई स्थान है, वहां पर एस्ट्रो पार्क बनाया जा रहा है, ठीक। तो यहां पर जो भारत सरकार है उसका ये कहना है कि इसी स्थान पर कर्क रेखा और भारतीय मानक समय रेखा एक दूसरे को काटते हैं। तो इस स्थान को जो है, क्योंकि ये आ, क्या बोलना चाहिए, पूरे भारत में एकमात्र स्थल है, ठीक, पूरे भारत का एकमात्र स्थल है जहां पर कर्क रेखा और भारतीय मानक समय रेखा एक दूसरे को काटते हैं, ठीक। तो ध्यान रखना, पूरे भारत में एकमात्र स्थान है ये। तो हमारा जो छत्तीसगढ़ CGPSC है वो कोरिया लेके रखा है, जबकि वर्तमान समय में एस्ट्रो पार्क का निर्माण हो रहा है सूरजपुर के भैंसामुंडा में, ठीक। एस्ट्रो पार्क क्या होता है, तो यहां से जो है ना खगोलीय घटनाओं पर नजर रखी जाएगी, पूरा जो आ, अपना जो क्या बोलना चाहिए सौर मंडल है उसका पूरा उसमें मॉडल तैयार किया जाएगा। आप वहां घूमने जा सकते हैं, देख सकते हैं सारा चीजों को, ठीक। तो एस्ट्रो पार्क भी पूछा जा सकता है, तो सूरजपुर जिले में बनाया जा रहा है, ठीक। तो इतनी बातें ध्यान रखना। अच्छा, कर्क रेखा और भारतीय मानक समय रेखा के बारे में एक और चीज कि ये जो दोनों रेखाएं हैं ये सूरजपुर और कोरिया जिले से गुजरती है। अगर आपसे पूछा जाए कि ये दोनों रेखाएं आ, किन जिलों से गुजरती है, मतलब कर्क रेखा अकेले जो है चार जिलों से गुजरती है, मानक समय रेखा सात जिलों से गुजरती है, लेकिन ये दोनों रेखाएं सूरजपुर जिले से भी गुजरती है और कोरिया जिले से भी गुजरती है। देखो कर्क रेखा जो है ये कोरिया जिले में भी जा रही है, सूरजपुर में भी जा रही है, भारतीय मानक समय रेखा भी जो है सूरजपुर में और कोरिया में भी जा रही है, ठीक। तो सूरजपुर और कोरिया जिला ऐसा जिला है जिसमें कर्क रेखा और भारतीय मानक समय रेखा दोनों ही गुजरते हैं, ठीक। तो ये ध्यान रहेगा, ये हो गया। अब हम लोग आते हैं अपने अगले टॉपिक पर, मतलब छत्तीसगढ़ का सामान्य भौगोलिक परिचय हम लोग देख रहे हैं। तो ये जो बेसिक चीजें हो गई, अब इससे आगे बढ़ते हुए थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं प्राकृतिक प्रदेश, ठीक। आगे डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे प्राकृतिक प्रदेशों को। तो छत्तीसगढ़, संपूर्ण छत्तीसगढ़ को चार प्राकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है, ठीक। चार प्राकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है। तो प्राकृतिक प्रदेश क्या होता है, तो जो भौगोलिक बनावट के आधार पर हर स्थान एक जैसा नहीं होता है, सबकी अपनी अलग अलग विशेषताएं होती है। कोई जंगली क्षेत्र होता है, कोई पहाड़ी क्षेत्र होता है, कोई घाटियों वाला होता है, कोई पाट प्रदेश वाला होता है, कोई मैदानी क्षेत्र होता है। तो इस आधार पर छत्तीसगढ़ को चार भौगोलिक या चार भौगोलिक प्रदेश या चार प्राकृतिक प्रदेश में बांटा गया है, जिसमें से सबसे पहला हो जाएगा छत्तीसगढ़ का मैदान, ठीक। छत्तीसगढ़ का मैदान, ये जो बीच वाला जो भाग है ये छत्तीसगढ़ का मैदान कहलाता है, जिसमें हमारा रायपुर संभाग, दुर्ग संभाग, बिलासपुर संभाग इसमें आ जाएगा। महानदी यहाँ की प्रमुख नदी है, तो इसको महानदी का मैदान भी बोला जाता है। दूसरा होगा दंडकारण्य, कारण्य का पठार, ये जो बस्तर संभाग वाला जो भाग है ना, बस्तर संभाग वाला जो भाग है जिसमें ये सात जिले आएंगे, ये सब जो है दंडकारण्य के पठार के अंतर्गत आएगा। और यहां पर इंद्रावती प्रमुख नदी है। उसके बाद पूर्वी बघेलखंड का पठार, देखो ये सारा चीज हम लोग पढ़ेंगे तो जिलों का नॉलेज होना आप लोगों को बहुत जरूरी है। अभी भी मैं बोल रहा हूं, जिसको भी जिलों का नॉलेज नहीं है एक बार वो जिला अच्छे से देख ले। पूर्वी बघेलखंड का पठार, तो ये जो आ जाएगा हमारा सरगुजा संभाग। सरगुजा संभाग में भी जसपुर वाले भाग को छोड़ करके, सरगुजा बलरामपुर के कुछ भाग को छोड़ करके, इधर पूरा का पूरा मनेन्द्रगढ़, भरतपुर, चिरमिरी जिला, कोरिया जिला, सूरजपुर जिला, बलरामपुर का इतना इधर का भाग को छोड़ दो, सूरजपुर सरगुजा के इधर के भाग को छोड़ दो, तो ये हो जाएगा पूर्वी बघेलखंड का पठार। ठीक, उसके बाद आएगा जसपुर सामरी पाट प्रदेश, जसपुर सामरी पाट प्रदेश, ठीक, ये जो है जसपुर वाला भाग। तो इस तरह से हमारे छत्तीसगढ़ को चार प्राकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है, विभाजित किया गया है बनावट के आधार पर, भौगोलिक बनावट के आधार पर। अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ के मैदान की, तो वो पूरी तरह से मैदानी भाग है। उसका जो किनारे किनारे का जो भाग है ना, जैसे इस तरफ का जो एरिया हो गया, इस तरफ का एरिया, इस तरफ का एरिया, इस तरफ का एरिया, थोड़ा सा उच्च भूमि वाला है, और सेंटर वाला भाग जो है वो पूरी तरह से मैदान है, प्लेन है, वहां पर पहाड़ वगैरह उतने देखने को नहीं मिलते हैं। तो इसको छत्तीसगढ़ का मैदान या फिर महानदी का मैदान या महानदी बेसिन के नाम से इसको जाना जाता है। डिटेल में हम लोग देखेंगे। दंडकारण्य का पठार, ये पूरा का पूरा जो बस्तर संभाग है, पूरा पर्वत पठार वाला भाग है ना, पहाड़ वहाड़ बहुत सारे हैं वहां पर, केसकाल की घाटी, बिंता घाटी, दरभा घाटी, बास्तानार घाटी, तोकापाल घाटी, झीरम घाटी, बहुत सारी घाटियां हैं, बहुत सारे पहाड़ भी हैं, बैलाडीला की पहाड़ियां, बचेली की पहाड़ियां, अबुझमाड़ की पहाड़ियां, ठीक, नंदीराज पर्वत श्रृंखला, छत्तीसगढ़ का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत श्रृंखला चोटी, ठीक, तो ये सारा चीज दंडकारण्य के पठार में है, ठीक। उसके बाद पूर्वी बघेलखंड का पठार, ये वाला जो भाग है ये भी पर्वत पठार वाला भाग है, इधर भी काफी बड़े बड़े पर्वत पठार हैं, कैमूर पर्वत श्रृंखला, रामगिरी की पहाड़ियां, ठीक ठीक, तो ऐसे जंगल वंगल भी काफी हैं। उसके बाद बात करें हम लोग जसपुर सामरी पाट प्रदेश, तो इस तरफ ये भी पर्वत पठार वाला ही भाग है। छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा पर्वत श्रृंखला गौरलाटा, ये जसपुर सामरी पाट प्रदेश में ही आता है, ठीक। तो ये सारा चीज हम लोग देखेंगे। अभी बस थोड़ा सा दिमाग में बैठा के रखना कि ये चीजें है, एग्जिस्ट करती है। इसके बाद हम लोग बात करें, ये तो हो गया छत्तीसगढ़ के प्राकृतिक प्रदेश। छत्तीसगढ़ की भूगर्भिक संरचना, छत्तीसगढ़ की भूगर्भिक संरचना, ये तो पृथ्वी के ऊपर की बात हो गई ना कि पृथ्वी के ऊपरी भाग को ऐसे चार भागों में बांटा गया है। भूगर्भिक संरचना मतलब कि छत्तीसगढ़ के जो मिट्टी है ना, उसके अंदर, जमीन के अंदर की संरचना कैसी है। मैंने क्या बोला, भूगर्भिक संरचना, भूगर्भिक भूगर्भिक संरचना की जमीन के अंदर का क्या हाल है। तो भूगर्भिक संरचना को भी हम लोग डिटेल में देखेंगे। अभी बस बेसिक में बता दूं कि छत्तीसगढ़ की भूगर्भिक संरचना में आर्कियन शैल तंत्र का सर्वाधिक देखने को मिलता है। आर्कियन शैल तंत्र हमको देखने को मिलता है लगभग लगभग पूरे छत्तीसगढ़ में, मध्य छत्तीसगढ़ को छोड़ करके दक्षिण वाले भाग में भी, उत्तर वाले भाग में भी, और इधर किनारे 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 भी जो है आर्कियन शैल तंत्र देखने को मिलता है। आपसे प्रश्न पूछा जाए छत्तीसगढ़ की भूगर्भिक संरचना में सर्वाधिक किस प्रकार का शैल तंत्र है, तो वहां आर्कियन शैल तंत्र लगा सकते हो। उसके बाद दूसरे नंबर में आता है गोंडवाना शैल तंत्र, जो कि पूरा बस्तर संभाग में, सॉरी गोंडवाना शैल तंत्र जो है पूरा सरगुजा संभाग में देखने को मिलता है। गोंडवाना शैल तंत्र इस वाले भाग को छोड़ करके, जसपुर वाले भाग को छोड़ करके इधर जो है पूरा गोंडवाना शैल तंत्र देखने को मिलता है। इस वाले भाग में भी गोंडवाना शैल तंत्र देखने को मिलता है, कोरबा क्षेत्र में, रायगढ़ क्षेत्र में, ठीक। इधर इक्का दुक्का थोड़ा बहुत देखने को मिलता है गोंडवाना शैल तंत्र। और जहां पर गोंडवाना शैल तंत्र होगा ना, वहां पर कोयला मिलेगा, ठीक। तो ये भी काफी बार पूछा गया है कि छत्तीसगढ़ के किस प्रकार के शैलतंत्र से कोयला निकाला जाता है, तो गोंडवाना शैलतंत्र। उसके बाद तीसरा होगा धारवाड़ शैलतंत्र। धारवाड़ शैलतंत्र हमारे बस्तर संभाग में देखने को मिलता है, धारवाड़ शैलतंत्र, ठीक। धारवाड़ शैलतंत्र पूरा बस्तर संभाग में, पूरा इधर दंतेवाड़ा, कांकेर, नारायणपुर एरिया में। इसके बाद थोड़ा बहुत ये जो है इस वाले एरिया में, कवर्धा वाले एरिया में भी देखने को मिलेगा, यहाँ पर बालोद में भी देखने को मिलेगा, राजनांदगांव में भी देखने को मिलेगा। मतलब इस वाले बेल्ट में धारवाड़ शैल तंत्र हमको देखने को मिलेगा और पूरा का पूरा बस्तर संभाग, ठीक। इसके बाद आ जाता है आ, दक्कन ट्रैप। दक्कन ट्रैप जो है जसपुर सामरी पाट प्रदेश वाले एरिया में, कोरबा में देखने को मिलेगा दक्कन ट्रैप। और जहां पर दक्कन ट्रैप होगा वहां पर बॉक्साइट मिलेगा, और जहां पर धारवाड़ होगा वहां पर लौह खनिज मिलेगा, ठीक। इसीलिए बस्तर में देखिएगा दंतेवाड़ा, कांकेर, नारायणपुर में लोहा की खदानें है, लोहा की खदानें है ना, लौह अयस्क की खदानें। उसके बाद बीच में आ जाते हैं तो यहां पर मिलेगा कड़प्पा शैल तंत्र। कड़प्पा शैल तंत्र रायपुर दुर्ग वाले संभाग में खास करके कड़प्पा शैल तंत्र, जहां से चूना पत्थर मिलता है, ठीक। तो ये सारा चीज हम लोग डिटेल में देखेंगे। नदी अपवाह तंत्र की अगर हम बात करें तो हमारे छत्तीसगढ़ को पांच नदी अपवाह तंत्र में बांटा गया है, ठीक। कौन कौन से हैं ये नदी अपवाह तंत्र? तो एक तो हो जाएगा सबसे बड़ा महानदी अपवाह तंत्र, जो कि लगभग लगभग पूरे छत्तीसगढ़ को वो कवर करती है। नीचे दक्षिण वाले भाग को छोड़ दिया जाए, उत्तरी भाग को छोड़ दिया जाए तो पूरा का पूरा मध्य छत्तीसगढ़ इसके अंतर्गत आ जाता है, ठीक। महानदी अपवाह तंत्र की सबसे प्रमुख नदी महानदी है, जिसका उद्गम होता है धमतरी के सिहावा पर्वत से, ठीक। उसके बाद फिर वो लगभग लगभग पूरे मध्य छत्तीसगढ़ में प्रवाहित होते हुए आगे जाकर के उड़ीसा राज्य में चली जाती है और फिर बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। महानदी की बहुत सारी सहायक नदियां हैं, जिनमें उसकी प्रमुख सहायक नदी शिवनाथ नदी है, ठीक। इसके अलावा और भी कई सहायक नदियां हैं, जैसे कि दूध नदी, पैरी नदी, सोंढूर नदी, सूखा नदी, जोंक नदी, लात नदी, हसदेव नदी, ठीक।
ईब नदी, मांड नदी, ये सारी जो है महानदी की सहायक नदियां हैं, ठीक। तो महानदी को छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा कहा जाता है, डिटेल में हम लोग देखेंगे इसको। उसके बाद गोदावरी अपवाह तंत्र, गोदावरी अपवाह तंत्र बस्तर संभाग के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। तो बस्तर की जो प्रमुख नदी है इंद्रावती, सबरी नदी, कोटरी नदी, ये गोदावरी अपवाह तंत्र में शामिल होते हैं या फिर गोदावरी की सहायक नदियां हैं, ठीक। उसके बाद उत्तर में जो है सोनगंगा अपवाह तंत्र, जो सरगुजा संभाग वाला भाग है जसपुर सहित, ये सोनगंगा अपवाह तंत्र का हिस्सा है। सोन नदी जो कि अमरकंटक के आसपास कहीं से निकलती है और ये गंगा नदी की सहायक नदी है। इस तरफ से ऐसे कुछ बहते हुए वो जाती है गंगा नदी में। पटना में एक स्थान है सोनपुर, वहां पर जो है ये गंगा नदी से मिल जाती है, ठीक। तो ऊपर की जितनी भी नदियां हैं, रिहंद नदी हो, कन्हार नदी हो, बनास नदी हो, गोपद नदी हो, ये सब जो है सोन नदी में जाकर के मिल जाती है और बाद में फिर गंगा नदी में, ठीक। तो ये हो गए तीन अपवाह तंत्र। इसके बाद है ब्राह्मणी अपवाह तंत्र। ब्राह्मणी अपवाह तंत्र में इधर जो जसपुर का थोड़ा सा भाग उसमें आता है, एक शंख नदी जो है ब्राह्मणी अपवाह तंत्र में मिलती है। उसके बाद फिर नर्मदा अपवाह तंत्र में राजनांदगांव की कुछ नदियां जो है, कवर्धा क्षेत्र की कुछ नदियां जो है नर्मदा नदी में जाकर के विसर्जित होती है, ठीक। तो ये चीजों को भी ध्यान में रखोगे, नदी अपवाह तंत्र। इसके बाद हम लोग जलप्रपात वगैरह देखेंगे, चित्रकूट जलप्रपात, अमृतधारा जलप्रपात, रक्सगंडा, सर सरभंजा, तीरथगढ़, ये तमाम चीजों को, ठीक। अब हम लोग थोड़ा सा अगर मैं वन की बात करूं तो हमारे छत्तीसगढ़ में साल वृक्ष, या फिर मैं बताऊं कि हमारा जो छत्तीसगढ़ है वन संपदा के मामले में संपन्न है, वन संपन्न राज्यों में इसकी गणना होती है, ठीक। और किस प्रकार का वन पाया जाता है, तो जो साल वृक्ष के वन है हमारे छत्तीसगढ़ में बहुत ज्यादा देखने को मिलता है और साल वृक्ष को हमारे छत्तीसगढ़ राज्य का राजकीय वृक्ष का दर्जा भी दिया गया है, ठीक, साल वृक्ष को। अब साल वृक्ष को हम लोगों को पढ़ना है तो बस्तर क्षेत्र में साल वृक्ष की बहुलता देखने को मिलती है, ठीक। बस्तर को साल वृक्ष का आ, साल वनों का द्वीप कहा गया है, ठीक, साल वनों का द्वीप। गुलशेर अहमद खां सानी, इन्होंने जो है बस्तर को साल वनों का द्वीप कहा, इसी नाम से उन्होंने पुस्तक लिखी। इसके अलावा हमारे छत्तीसगढ़ में सागौन के वृक्ष भी देखने को मिलते हैं, ठीक। इसके अलावा मिश्रित वन भी देखने को मिलते हैं जहां पर एक साथ काफी सारे वृक्ष हों, ठीक। बांस के वन भी हमको देखने को मिलते हैं। वन संसाधन हम लोग पढ़ रहे हैं तो इसी के साथ हम लोग जो है अभ्यारण्य देखेंगे, ठीक। अभ्यारण्य ग्यारह अभ्यारण्य है, तीन राष्ट्रीय उद्यान है। जैसे अगर दक्षिण की बात करें तो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान बीजापुर में, बस्तर में है, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान कोरिया वाले क्षेत्र में है, गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान, ठीक। तो ये सारा चीज हम लोग देखेंगे। खनिज संसाधन की अगर मैं बात करूं तो हमारा छत्तीसगढ़ खनिज संसाधन के मामले में भी संपन्न है, समृद्ध है। यहाँ पर कोयला, लोहा जैसे खनिज प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, बॉक्साइट यहाँ पर अच्छा खासा मिल जाता है, ठीक। अब यहाँ पर कोयला मिलता है, इस कारण से विद्युत उत्पादन के मामले में छत्तीसगढ़ अग्रणी राज्यों में एक है। लौह अयस्क की उपलब्धता के कारण ये जो है इस्पात उद्योग में भी अग्रणी है। यहाँ पर भिलाई स्टील प्लांट स्थापित किया गया है और बस्तर जिला में नगरनार स्टील प्लांट स्थापित किया गया है, ठीक। वहीं अगर हम बॉक्साइट की बात करें, बॉक्साइट जिससे एल्यूमिनियम तैयार किया जाता है, तो कोरबा में एल्यूमिनियम संयंत्र स्थापित किया गया है बालको के नाम से, ठीक। बालको भारतीय भारतीय एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, ठीक, बालको। तो ये सारा चीज आप लोगों को ध्यान में रखना है। खनिज हो गया, इसके बाद उद्योग वगैरह में हम लोग उद्योग भी देखेंगे, जैसे स्टील प्लांट है हमारे यहाँ, इस्पात उद्योग, Bhilai steel plant, Nagarnar steel plant, और भी काफी सारे उद्योग वगैरह हैं। उन सारा चीजों को हम लोग भूगोल के अंतर्गत ही देखने वाले। इसके अलावा जनसंख्या, जनगणना, ये भी जो है भूगोल का ही एक पार्ट है, उसको भी हम लोग डिटेल में देखेंगे, ठीक। तो ये तमाम चीजें हम लोगों को पढ़ना है। इसमें जो मैंने शुरू में जो बेसिक जानकारी दी उसको आप लोग जो है अच्छे से ध्यान से देखना। अगर अभी चूक गए हो तो फिर से वीडियो को रिपीट करके देख सकते हो। बाकी चीजें मैंने शॉर्ट में बताया, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये चीजें हमने जानकारी दी, ठीक। तो कल से प्रॉपर तरीके से हम लोग जो है भूगोल को शुरू करेंगे और नक्शा बनाना, मानचित्र बनाना आप लोगों को आना चाहिए, क्योंकि इसी को लेकर के मैं चलने वाला हूं, इसी के आधार पर सब चीज मैं बताऊंगा। जैसे मान लो खनिज पढ़ेंगे तो भाई दंतेवाड़ा में कौन सा खनिज मिलता है मैं डायरेक्ट यहीं बताऊंगा। यहां पर लोहा मिलता है, यहां पर लोहा मिलता है, यहां पर लोहा मिलता है, यहां बॉक्साइड मिलता है, यहां बॉक्साइड मिलता है, यहां कोयला मिलता है, यहां कोयला मिलता है, ऐसे मैं बताऊंगा, तो वो आपको ध्यान में रखना है, ठीक। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचे, अधिक से अधिक लोगों का भला हो, और साथ ही साथ मेरे चैनल में व्यूज भी बढ़े, व्यू बढ़ेंगे तो भाई मैं मोटिवेट होऊंगा और आप लोगों के लिए और अच्छे से वीडियो लेक्चर लेकर के आऊंगा। तो वीडियो को प्लीज़ आप लोग शेयर कर दिया करिएगा और जो भी आप लोगों के विचार हैं, थॉट्स हैं, उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जो भी डाउट है उनको भी ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उनको सॉल्व कर सकूं। अगर आप लोगों को लगता है कि मैंने कहीं पर कुछ मिस्टेक किया है उसको तो ज़रूर से बताइएगा, ठीक। तो वीडियो को लाइक भी करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।